नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज ऑफ planets में आपका स्वागत करता हूँ। आज एक विशेष मुद्दे पर हम चर्चा करेंगे। अक्सर लोगों को कहते सुना जाता है कि अच्छा खासा दाम्पत्य जीवन चल रहा था, परेशानियाँ आनी शुरू हो गई हैं, या अच्छा खासा कारोबार चल रहा था, न जाने क्यों परेशानियाँ आनी शुरू हो गई हैं। अब आपको हम आपकी जन्म कुंडली में इस स्थिति से जुड़ी कुछ ऐसी ग्रह स्थितियाँ बताते हैं जिनकी वजह से ऐसा होता है। देखिए दोस्तों, जन्म कुंडली का सातवां भाव आपके कारोबार, व्यापार का भी है और आपके जीवन साथी का भी है, विवाह का भी है। जन्म कुंडली के सप्तम स्थान का कारक बुध, शुक्र और बुध है। आपकी कुंडली में जन्म कुंडली के सप्तम स्थान का स्वामी जो भी ग्रह है, अर्थात आपकी कुंडली के सप्तम स्थान में जो भी नंबर लिखा हुआ है, अर्थात राशि लिखी हुई है, उस राशि का स्वामी आपकी कुंडली के सप्तम स्थान का मालिक है। लेकिन सप्तम स्थान के कारक ग्रह शुक्र और बुध हैं। अब यदि जन्म कुंडली के अंदर सप्तम स्थान का कारक ग्रह शुक्र या बुध अगर जन्म कुंडली के बारहवें भाव में बैठ जाएँगे, आपकी जन्म कुंडली के बारहवें भाव में बैठ जाएँगे और जन, सप्तम स्थान के स्वामी की स्थिति कुंडली में ठीक नहीं है, तो आपको अपने दाम्पत्य जीवन में और अपने कारोबार में परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। सप्तम स्थान का स्वामी और सप्तम स्थान के कारक शुक्र और बुध जब भी सप्तम स्थान से ऐसा योग बना के बैठ जाते हैं, जैसे सप्तम स्थान से छठे बैठ गए यानी बारहवें भाव में बैठ गए, सप्तम स्थान से आठवें बैठ गए यानी कुंडली के दूसरे भाव में बैठ गए, सप्तम स्थान से बारहवें बैठ गए, यानी कुंडली के छठे भाव में बैठ गए। सप्तम स्थान के दूसरे यानी कुंडली के अष्टम स्थान में बैठ गए, तो जातक को अपने कारोबार में यदि बुध इन स्थितियों में बैठ जाएगा तो कारोबार में, और यदि शुक्र इन स्थितियों में बैठ जाएगा तो दाम्पत्य जीवन में परेशानियाँ आएँगी। यदि जन्म कुंडली में जो नंबर लिखा हुआ है उसका स्वामी भी शुक्र और बुध की तरह ऐसी ही स्थिति में बैठ जाएगा तो परेशानियाँ बहुत ज्यादा आएँगी, कष्ट की स्थिति बहुत ज्यादा होगी। और अगर सप्तम स्थान का स्वामी खराब स्थिति में बैठा हो, कारक अच्छी स्थिति में बैठे हो, अच्छी स्थिति मतलब केंद्र त्रिकोण में बैठे हो, तो आप ये तय माने कि आपके दाम्पत्य जीवन में और कारोबार में छोटी मोटी परेशानियाँ सबके साथ होती हैं, लेकिन कोई बड़ी दिक्कत आने की संभावना कभी नहीं होगी। दिक्कत तभी होगी जब सप्तम स्थान के कारक शुक्र या बुध, अगर कारोबार में परेशानी आ रही है तो बुध की स्थिति निश्चित खराब होगी सप्तम स्थान से, या तो कुंडली के बारहवें भाव में होगा, कुंडली के दूसरे भाव में होगा, कुंडली के आठवें भाव में होगा, कुंडली के छठे भाव में होगा, या खराब ग्रहों के साथ होगा, शत्रु ग्रहों के साथ होगा, नीच राशि का होगा, कमजोर होगा। इसी तरह से यदि दाम्पत्य जीवन में अचानक परेशानी आनी शुरू हो गई है तो आप ये तय माने कि शुक्र का संबंध बारहवें भाव से, शुक्र का संबंध कुंडली के दूसरे भाव से, छठे भाव से या आठवें भाव से कहीं ना कहीं बन रहा होगा या इनके स्वामियों से बन रहा होगा। हालाँकि शुक्र के बारे में बहुत बड़ी संख्या में विद्वानों का कहना है कि छठा और बारहवां भाव शुक्र के अनुकूल है, लेकिन मेरी नजर में यह शुक्र के अनुकूल जरूर होगा, लेकिन दाम्पत्य जीवन के अनुकूल नहीं है। दाम्पत्य जीवन में यह कष्ट देगा ही देगा, बहुत बड़ी संख्या में देखने को मिलता है इस तरह का। अब दोस्तों मान के चलिए कि शुक्र और बुध की स्थिति इस तरीके की कुंडली में है कारकों की, और उसके साथ स्वामी की स्थिति भी गड़बड़ है कुंडली में। अब सप्तम स्थान पर राहु, केतु, मंगल और शनि का प्रभाव आ जाए या इनमें से किसी का भी प्रभाव आ जाए तो कष्टों का बढ़ना तय है, परेशानियों का बढ़ना बिल्कुल तय है।
शनि कुंडली के पाँचवें भाव में बैठे हों, लग्न में बैठे हों, कुंडली के दशम भाव में बैठे हों तो सप्तम भाव पर परेशानी देंगे। राहु कुंडली के तीसरे भाव में, लग्न में, कुंडली के लाभ स्थान में, ग्यारहवें भाव में बैठे हों, या केतु कुंडली के तीसरे भाव में, कुंडली के लग्न में, कुंडली के ग्यारहवें भाव में बैठे हों तो परेशानी देंगे। इसके साथ ही मंगल यदि कुंडली के दूसरे भाव में बैठे हों, लग्न में बैठे हों, कुंडली के चौथे भाव में बैठे हों तो परेशानी निश्चित आएगी। और परेशानी आएगी नहीं, परेशानी बहुत ज़्यादा आएगी, एक सिरदर्द बन जाएगा। कारोबार को करें या छोड़ दें, बंद कर दें। दाम्पत्य जीवन को आगे निभाएँ या क्या करें, तलाक ले लें। ऐसी स्थितियाँ भी आ जाती हैं पाप ग्रहों की वजह से। लेकिन अगर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि सप्तम भाव को मिल रही है, शुक्र की दृष्टि सप्तम भाव को मिल रही है, बुध की दृष्टि सप्तम स्थान को मिल रही है, यदि बुध की दृष्टि मिल रही है तो कारोबार में निश्चित तौर पर उतार चढ़ाव ज़रूर होंगे, लेकिन कारोबार बंद नहीं होगा, कारोबार चलता रहेगा, जातक अपनी ज़रूरत के हिसाब से कमाता रहेगा। यदि शुक्र की दृष्टि सप्तम स्थान पर आ जाएगी ऐसी स्थिति में, तो शुक्र यहाँ पर दाम्पत्य जीवन को खराब नहीं होने देगा। परेशानी ज़रूर हो सकती है दाम्पत्य जीवन में, लेकिन परेशानी के बावजूद भी आपस में पैचअप हो जाएगा। बृहस्पति यदि कुंडली के तीसरे भाव में, लग्न में या लाभ स्थान में बैठे हैं, तो तय माने कि चाहे पाप ग्रहों का कितना भी ज़ोर लग जाए, लेकिन बृहस्पति तलाक नहीं होने देंगे। 95 परसेंट बृहस्पति तलाक नहीं होने देते। तो दोस्तों, ये तो हुई मेल पुरुष जातकों के हिसाब से बात। अब मान लीजिए किसी लड़की की कुंडली है, तो लड़की की कुंडली में एक चीज़ और ऐड हो जाती है यहाँ पर। यदि देवगुरु बृहस्पति सप्तम स्थान से कुंडली के बारहवें भाव में, कुंडली के दूसरे भाव में, या कुंडली के छठे भाव में, या कुंडली के आठवें भाव में अगर बैठ जाते हैं, तो जातिकाओं को भी परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ता है, क्योंकि पति कारक बृहस्पति है।
अब इसके साथ ही दोस्तों बात करता हूँ कि ऐसी स्थिति क्या होती है कि मान लीजिए कि पति की कुंडली में सप्तम स्थान पर पाप प्रभाव है और पति अक्सर पत्नी के साथ बातचीत में ज़्यादा उग्र हो जाते हैं और पत्नी की कुंडली में भी अगर सप्तम स्थान पर पाप प्रभाव है तो यह तलाक की तरफ़ मामला चला जाएगा। और अगर कहीं पत्नी की कुंडली में सप्तम स्थान पर बृहस्पति की दृष्टि है तो तलाक नहीं होगा। पत्नी अपनी समझदारी से उस रिश्ते को सुधारती चली जाएगी। यह है शुभ ग्रहों का प्रभाव। तो दोस्तों, जब भी जन्म कुंडली के सप्तम स्थान पर शुभ ग्रहों का प्रभाव होगा और शुभ ग्रह केंद्र त्रिकोण में अच्छी स्थिति में बैठे होंगे, दाम्पत्य जीवन भी सफल होगा, कारोबार भी सफल होगा। और यदि सप्तम स्थान के स्वामी या कारक गलत भावों में बैठ जाएँगे, अपने भाव से षडाष्टक योग बना के बैठ जाएँगे, या कुंडली के छठे, आठवें, बारहवें में बैठ जाएँगे, या कमज़ोर होकर बैठ जाएँगे, पाप प्रभाव में आ जाएँगे, पाप ग्रहों का प्रभाव सप्तम पर आ जाएगा तो परेशानियाँ आना तय है, लाजमी है, आएँगी परेशानियाँ। और उस वक्त परेशानियाँ ज़्यादा आएँगी जिस वक्त इन ग्रहों की दशा अंतरदशा चल रही हो, प्रत्यंतर दशा चल रही हो, सूक्ष्म दशा चल रही हो। भाई, अगर दो तीन दिन के लिए भी कोई सूक्ष्म दशा आपकी आ जाती है तो सूक्ष्म दशा के दौरान ही दो तीन दिन का समय तो बहुत होता है, झगड़ा होने में तो मुश्किल से पाँच या सात दस मिनट का समय लगता है, मनमुटाव हो जाता है। बस उतनी ही देर में पाप प्रभाव अपना खेल दिखा देते हैं, जिसका प्रभाव कई दिनों तक दाम्पत्य जीवन पर पड़ता रहता है। तो ऐसी स्थिति से बचाव कराते हैं शुभ ग्रह और शुभ ग्रहों की कुंडली में अच्छी स्थिति। तो दोस्तों, यदि दाम्पत्य जीवन में, कारोबार में परेशानी का सामना करना पड़ रहा है तो दाम्पत्य जीवन को तलाक की तरफ़ ले जाने से बचे, मनमुटाव को बढ़ाने से बचे, कारोबार को बंद करने के ख्याल से बचे, बुध को मज़बूत करें, शुक्र को मज़बूत करें, कुंडली के सप्तम स्थान के स्वामी को मज़बूत करें, लेकिन ऐसी स्थिति में रत्न धारण करके मज़बूत न करें, दिक्कत हो सकती है।
अन्य उपायों के माध्यम से आप इन ग्रहों को मजबूती दें। तो दोस्तों, यदि किसी भी प्रकार की कोई समस्या या कोई जानकारी या सलाह यदि आपको ज़रूरत हो, आवश्यकता हो, तो आप हमारे मोबाइल नंबर पर निसंकोच मैसेज कर सकते हैं। निशुल्क ज्योतिष समाधान के लिए भी आप अपना नाम, जन्मतिथि, जन्म समय, जन्म स्थान लिखकर हमारे नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। लेकिन समाधान आपको तभी मिलेगा जब आपका नंबर आएगा, क्योंकि हमारे पास बहुत बड़ी संख्या में लोग इंतजार कर रहे होते हैं अपने समाधान का। लेकिन समाधान आपको मिलेगा जरूर, तो अपनी बारी का इंतजार भी करें। तो दोस्तों, यदि इस वीडियो में आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज्योतिष पसंद करने वाले लोगों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। बेल आइकन जरूर दबाएँ जिससे कि आपको हमारे द्वारा पोस्ट किए गए हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय से मिलता रहे। अगले वीडियो में उपस्थित होंगे आपके सामने एक नई जानकारी, एक विशेष विषय के साथ। धन्यवाद दोस्तों।